नमस्कार, मैं हूं vaibhava nath sharma और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। मित्रों, पिछले कुछ समय से हम लोग एक सीरीज चला रहे थे कि अलग-अलग राशि के पुरुषों के साथ अलग-अलग राशि की महिलाओं का दाम्पत्य योग कैसा बनता है। इसी तरीके से फिर हम लोगों ने उस सीरीज को आगे बढ़ाया कि अलग-अलग राशि की महिलाओं के साथ अलग-अलग राशि के पुरुषों का योग कैसा बनता है। इस पूरी सीरीज को आपने बहुत सराहा, बहुत प्यार दिया, जिसके लिए हम लोग आपके हृदय से आभारी हैं, आपका धन्यवाद व्यक्त करते हैं। इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए आज हम लोग बात करेंगे कि अगर पत्नी की राशि यानी लड़की, महिला, कन्या की राशि धनु हो और पुरुष अलग-अलग राशि के हों तो उनका विवाह योग आपस में कैसा बनता है। तो हम लोग सबसे पहले बात करेंगे कि अगर लड़की की राशि धनु हो और लड़के की राशि मेष हो तो आपस का विवाह योग कैसा होगा। मेष का पुरुष अपने विचारों से धनु की स्त्री का दिल जीत लेगा। धनु की स्त्री भी परिवार में संतुलित भाव से सबकी सेवा करेगी। दोनों की जोड़ी मिसाल कायम कर सकती है समाज में। धनु की महिला कभी भी अपने आप को बहुत सादगी से प्रस्तुत ना करे तो आपका विवाह संबंध जो है वो बहुत अच्छा चलेगा। यानी धनु की महिला को बहुत डाउन टू अर्थ, बहुत सिंपल नहीं, थोड़ा सा आप मेंटेन रखिए खुद को। आपके पति को, आपके परिवार को ऐसा पसंद है तो आपका दाम्पत्य जीवन जो है वो बहुत अच्छा रहेगा। अब हम लोग बात करते हैं कि अगर लड़की की राशि धनु हो और लड़का वृषभ राशि का हो तो इनका आपस में विवाह करना बहुत अच्छा नहीं रहता है। फिर भी यदि वृषभ का पुरुष अपनी वाणी पर थोड़ा सा नियंत्रण करे और धनु की महिला समझौतावादी अपना रुख अपनाए तो आप दोनों की आपस में फिर भी निभ सकती है। लड़की धनु राशि की और लड़का मिथुन राशि का, इन दोनों का स्वभाव उग्र है, इसलिए आपस में अच्छी पटरी खाती है। लेकिन आपस में अगर आप ईगो न दिखाएं तो ज़्यादा अच्छा होता है, नहीं तो आपस में बहुत ज़्यादा तनाव और खटास की स्थिति रिश्तों में आ जाती है। मिथुन के पुरुष का जिद्दी स्वभाव धनु तो बर्दाश्त कर लेगी, जिस कारण से आपके संबंध जो हैं मधुर बने रहेंगे। विवाह करना आपस में उचित माना जाता है। लड़की धनु राशि की और लड़का कर्क राशि का। धनु की स्त्री अपनी धार्मिकता को नहीं छोड़ेगी एवं कर्क का पुरुष अपनी धूर्तता को कम नहीं करेगा, इसलिए संबंध आपस में मधुर नहीं रह पाते हैं। यदि विवाह करना है तो एक दूसरे को ठीक से जान पहचान लें, समझ लें, तब आप आगे बढ़ें। वैवाहिक संबंध बनाना आपस में बहुत उत्तम, बहुत अच्छा नहीं बताया गया। लड़की धनु राशि की और लड़का सिंह राशि का। धनु की महिला सिंह के पुरुष की शक्ति और क्रोध को नियंत्रित करने में सफल होती है। सिंह सिर्फ शक्तिशाली ही नहीं बल्कि एक कुशल मुखिया भी होते हैं, इसलिए वो धनु के सहयोग से घर का प्रबंधन भी बहुत अच्छा करते हैं। आप दोनों की जोड़ी वैवाहिक रूप से बहुत सफल और बहुत सुदृढ़ मानी जाती है। लड़की धनु राशि की और लड़का कन्या राशि का। धनु की काम करने की धुन और कन्या का आलसी स्वभाव कतई मेल नहीं खाते। इनके शारीरिक सुख में भी बाधाएं आती हैं, इसलिए इनका विवाह संबंध बनाना ज्योतिष के दृष्टिकोण से बहुत उचित नहीं होता है।
लड़की धनु राशि की और लड़का तुला राशि का। तात्विक मित्रता के कारण इनकी पटरी अच्छी खाती है, लेकिन धनु की स्त्री को जब गुस्सा आता है तो वो आपे से बाहर हो जाती है। ये धनु का नकारात्मक पक्ष है, इस पर नियंत्रण करना चाहिए। तुला अपनी कल्पनाओं से धनु की धार्मिक मानसिकता को संतुष्ट रखेगा। आपकी जोड़ी आपस में बहुत उत्तम कही जाती है। लड़की धनु राशि की और लड़का भी धनु राशि का। धनु की स्त्री की लगभग हर बात का धनु का जो पुरुष होता है वो विरोध करता है, जिससे तीखी नोकझोंक आपस में होती है। धनु का षड्यंत्रकारी स्वभाव, धार्मिक और सामाजिक सोच जो है वो अपने दूसरे पार्टनर को काफी हद तक प्रभावित करते हैं। इन सभी कारणों से आपके विवाह संबंध कई बार तनावग्रस्त होने के बावजूद भी एक दूसरे को आप मना लेते हैं, समझा लेते हैं और दाम्पत्य जीवन की जो गाड़ी है वो किसी न किसी बहाने चलती रहती है टकराव के बावजूद भी। अब हम लोग बात करते हैं कि लड़की अगर धनु राशि की हो और लड़का मकर राशि का हो। मकर का पृथ्वी तत्व होने के कारण आपकी सोच जमीनी होगी। धनु की महिला वैसे तो सादगी वाली होगी, लेकिन अपने पैतृक परिवार की ओर उसका झुकाव बहुत विशेष होगा, जिस कारण वैवाहिक जीवन में तनाव उत्पन्न हो जाता है। इनकी जोड़ी औसत दर्जे की ही कही जाती है। लड़की धनु राशि की और लड़का कुंभ राशि का। कुंभ के पुरुष के बगैर धनु की स्त्री अस्तित्वहीन मानी जाती है, क्योंकि अग्नि अपना प्रभाव तभी अच्छी तरीके से दिखा पाती है जब वायु का उचित सहयोग प्राप्त हो। इनमें आपसी प्रेम भी रहेगा और एक दूसरे के लिए भरपूर सहयोग की भावना भी इनके अंदर होती है। एक दूसरे को ये कॉम्प्लीमेंट करते हैं। वैवाहिक जोड़ी उत्तम साबित होती है आपकी। लड़की धनु राशि की और लड़का मीन राशि का। मीन की सौम्यता और धनु की आडंबरवादी सोच रिश्तों की मधुरता में बाधक बनती है। वैसे तो दोनों लोग एक दूसरे के प्रति अच्छे भाव रखते हैं, किंतु विचारों में कहीं ना कहीं किसी न किसी विषय पर मतभेद सदैव बना रहता है। इसलिए विवाह करने से पूर्व ठीक से एक दूसरे को समझ लें, kundali इत्यादि का ग्रह मैत्री इत्यादि देख लें, विचार करवा लें, तभी आपको शादी के लिए आगे बढ़ना चाहिए। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको ये सीरीज़, ये एपिसोड पसंद आ रहे होंगे। आप सभी से आग्रह है कि आप जब भी मेरे वीडियोस देखते हैं तो इन्हें लाइक और शेयर ज़रूर किया करें, और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। नमस्कार।
जटिल समस्या हो या भाग्य बाधा हो, व्यापार, नौकरी, शादी की समस्या, करियर की चिंता हो या वैवाहिक जीवन में हो सुख का अभाव, पाइए अपनी समस्त ज्योतिष्य तथा वास्तु समस्याओं का सरल, चमत्कारी, प्रभावशाली समाधान। एक जाना माना और विश्वसनीय नाम आचार्य पंडित श्री vaibhava nath sharma जी।
काशी के 400 वर्ष पुराने प्रतिष्ठित और अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त राज ज्योतिषी परिवार की आठवीं पीढ़ी के ज्योतिषी और वास्तुशास्त्री आचार्य पंडित श्री vaibhava nath sharma जी के द्वारा व्यक्तिगत या फिर फोन पर अपॉइंटमेंट लेने के लिए कॉल करें nine eight one eight three double zero one four six, double nine nine zero seven two four one three one या फिर ईमेल करें sharma dot vaibhav at the rate Gmail dot com पर।